दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसी जगह के बारे में रोचक जानकारी देने जा रहा हूँ जो पूरा का पूरा आइलेंड है यहां का नजारा आपको चकित कर देगा दोस्तो यह आज एक बड़े देश का राज्या है लेकिन कभी यह एक देश हुआ करता था यह दुनिया के सूपर पावर देश का सबसे नया राज्या है एक ऐसा राज्या है जहां आपको सबसे ज़्यादा जानवर देखने को मिलेने यहां पर सबसे ज़्यादा पार्टी करने वाले लोग रहते हैं कहा जाता है कि जो अमेरिका आता है वो यहां का नजारा देखने के लिए एक बार ज़रूर आता है जी आँ दोस्तो आज हम आपको अमेरिका के हावाई राज्य के बारे में रोचक जानकारियाद देने जा रहे हैं बस आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा क्योंकि ये बहुत इस्पेसल होने वाली है दोस्तो इस स्टेट को ड्यूटी पैलेस के नाम से भी जाना जाता है इसकी खूबसूरती के बारे में सायद आपको पता नहों लेकिन आप इसी बात से समझ सकते हैं कि हावाई में सबसे ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं हावाई की राजदानी सायर है होनोलू होनोलू में बहुत ही ज़्यादा प्रसित समुझरी तठ हैं जो की आधे चांद की तरह दिखाई देते हैं वाटर स्पोर्ट्स के लिए इस्थान बहुत ही अधिक लोग प्री है क्योंकि हावाई अमेरिका का स्टेट है इसलिए यहाँ पर आपको अमेरिकन कल्चर देखने को मिलता है लेकिन यह बिल्कुल ही अलग किस्म का आईलेंड है यहाँ पर जमीन की कोई कमी नहीं है क्योंकि पोपुलेशन ही कम है 239 लोग यहाँ पर आपको पर स्कॉर किलोमेटर पर दिखाई देते हैं यहाँ पर सब लोग आपको डिसिप्लिन नजर आएंगे इस स्टेट में आप छोटे से बच्चे को भी सर्फ करते हुए देख सकते हैं दोस्तो हवाई को वोलकेनो प्लेस भी कहा जाता है क्योंकि आपको यहाँ पर बहुत सारे जुआला मुखी देखने को मिलेंगे माउनी से मैथलिया काला यहाँ का सबसे उंचा जुआला मुखी है यहाँ पर लोगों को सब कुछ सफेद पहनने का बड़ा सोंक है सबसे कमाल की बात यह है कि यह वाहिट सूज भी पहनते हैं दोस्तो हवाई में पड़ती है बहुत ज़्यादा गर्मी इसलिए लोग यहाँ पर ज़्यादतर भाहिट कपड़ों में नज़र आते हैं अमेरिका का यह पहला स्टेट है जहाँ पर दो लैंगेज बोले जाती है एक इंगलिस और दूसरी हवाईयन हवाईयन यहाँ सबसे ज़्यादा लोग बोलते हैं यहाँ का मेन सोर्स अप इंकम फ्रूरीजमी है यहाँ के लोगों का लाइप इस्टाइल ही बहुत अलग है यहाँ पर लोग बहुत पैसे वाले होते हैं और यहाँ पर किसी के पास भी कोई कमी नहीं है जितना कमाया उतना उड़ाया यह हैं यहां के लोगों का कंसेट यहां के लोगों के कमिटमेंट बहुत ही स्ट्रोंग होते हैं इसे अमेरिका का खुशाल स्टेट भी कहा जाता है क्योंकि यहां पर सबके पास खुद के घर और सारी सुईदाएं है यह अमेरिका का सबसे फित स्टेट है यहां की आबादी में से 78% लोग रोज कम से कम 6-7 किलो मिटर की रनिंग जरूर करते हैं पूरे अमेरिका में सबसे ज़्यादा कोकोन अटका उत्पादन भी इसी स्टेट में होता है यहां से नारियल एक्सपोर्ट भी किये जाते हैं दोस्तों अमोमन पूरे अमेरिका में कोई किसी के गले नहीं मिलता लेकिन हावाई एक मातर ऐसी जगہ है चहां लोग गले मिलना पसंद करते हैं यहां के लोगों को सबसे ज़्यादा सोसल कहा जाता है यहां के लोगों की एक बढ़िया परमपरा यह है कि यहां के लोग किसी के घर में भी चपल या जूते फैन कर एंट्री नहीं करते दोस्तो हवाई आईलेंड पर आपको तरह तरह के फ्लावर्स देखने को मिल दाएंगे लोग का मानना है कि यहां पर सबसे ज़्यादा फूल्स उगाए जाते हैं यहां पर लोग सोख से अपने घर के बाहर गार्डन बनाते हैं और उसकी देखवार करते हैं यही वज़ा है कि हवाई को सबसे ज़्यादा कलरफुल माना गया है यहां की एक बहुत ही बढ़िया परंपरा है जो आपको बहुत ही पसंद आएगी वो यह की अगर यहां पर किसी के बागीजे में बहुत सारी फल है तो वो इन्हें अपने पोडोशियों में बाट देता है दोस्तों यहां पर आपको एक भी सांप देखने को नहीं मिलेगा अमेरिका में मातर दो ही ऐसे स्टेट हैं जहां पर कोई भी जुआ नहीं केल सकता हावाई उनी में से एक है यहां पर जुआ खेलना पूरी तरह से बैंड है हावाई के लोग बहुत ही आर्टिस्टिक होते हैं होलिवुड में बहुत सारे कलाकार हैं जो की इसी स्टेट से तालूग रखते हैं कई सारे सुपर स्टार्स बने हैं इस स्टेट से यहां के लोग बहुत ही बड़िया पेंटर्स होते हैं इसलिए यहां के लोग दीवारों को डिजाइन करके रखते हैं चलिए थोड़ी बाते करते हैं यहां की लड़कियों के बारे में वैल यहां की लड़कियां बहुत ही मतवाली होती हैं यह आपसे बहुत ही जल्दी दोस्ती कर लेंगी ये किसी पे भी ट्रस्ट कर लेती हैं यहां की लड़कियों का अगर आपको दिल जीतना है तो बस आप उनसे सच बोलिए यही वो रास्ता है जिससे आप अपने रेलेशन को अगे भी कायम रख सकते हैं हवाई गूमने जाना अमेरिका के बाकी स्टेट्स के मुकाबले सस्ता है तभी तो यहां पर इतनी बड़ी संख्या में लोग गूमने के लिए आते हैं दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ सेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर दें धन्यवाद